दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Xiaomi 12 Lite के वाईफाई के पासवर्ड को कैसे चेंज कर सकते हैं। चलिए आज की इस कमाल की वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन करना है। तो हम चलते हैं यहाँ पर सेटिंग की तरफ। यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग दिखाई दे रहा है। आपको इस सेटिंग पर क्लिक करना है। हम यहाँ से इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं सेटिंग का एप्लीकेशन ओपन हो जाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको ऊपर में ही वाईफाई का एक ऑप्शन मिल रहा है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इंटरफेस देखने को मिलता है और यहाँ पर आपको कहीं पे भी ऑप्शन नहीं मिलेगा वाईफाई के पासवर्ड को चेंज करने का, तो आपको यहाँ पर नहीं आना है। आपको वाईफाई के अगर पासवर्ड को चेंज करना है तो आपको नीचे में देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है पोर्टेबल hotspot का, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होता है और यहाँ पर आपको कुछ ऑप्शन दिखाया जाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको सेकंड नंबर ऑप्शन में दिखाई दे रहा है सेटअप पोर्टेबल hotspot, तो आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक पेज ओपन होता है और यहाँ पर देखिए पासवर्ड दिखाई दे रहा है। तो आपको करना क्या है दोस्तों, आपको इस पासवर्ड वाले के सामने यहाँ पर देखिए बिंदी जैसा दिखाई दे रहा है ना, ये सब बिंदी के साइड में आपको एक आंख का आइकन दिखाई दे रहा है। यहाँ पर दिखाई दे रहा है ना, जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड यहाँ पर शो कर देता है कि आपने क्या पासवर्ड बना कर रखा है। अब दोस्तों बात आती है कि दूसरा passwordchange करना, आप अपने पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे। तो सबसे पहले हम इस पर टैप करेंगे तो यहाँ पर आपका एडिट करने के लिए आ जाता है। यहाँ से हम कट कर देंगे इस तरीके से, और कट करने के बाद दोस्तों आपको करना क्या है, जो भी आप अपना पासवर्ड डालना चाहते हैं, जो भी पासवर्ड बनाना चाहते हैं, आप यहाँ से बना सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर बनाने जा रहा हूँ Monsal Tech, ये मेरा पासवर्ड रहेगा। आज के बाद मेरे फ़ोन के अंदर जो वाईफाई है उसका, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने Monsal Tech लिख दिया। टेक लिखने के बाद दोस्तों ऊपर में देखिए आपको सही का टिक दिखाई दे रहा है ना, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे तो आपका पासवर्ड जो होता है वो चेंज हो जाता है। जब भी आप अपने फ़ोन के पासवर्ड को चेंज करना चाहते हैं तो इस प्रोसेस के माध्यम से आप बड़े आसानी से चेंज कर सकते हैं।